लूकर गंज में अतीक एहमत की कबजे से खाली कराए गए जमीन पर गरीबों के लिए घर बनकर तयार हो गया है इस जमीन पर कुल 76 फ्लैट बने हैं, हर फ्लैट में दो कमरे किचन बातरूम बनाए गया है फ्लैट की फिनिशिंग का काम चल रहा है, सभी फ्लैट को भगवारंग से रंगा गया है इस फ्लैट के लिए शहर के 6030 लोगों ने आवेदन किया था, जिसमें जाच के बाद लगभग 1600 लोगों को फ्लैट के लिए पात्र माना गया था आज अलग-अलग कैटेग्री में 46 फ्लैट के लिए लाटरी निकाली गए, जिसमें पीजे के अफसरों ने एक दिब्बे में नामों की परचिया भरी, फिर एक को बुलाकर परचिया निकलवाई गए, ये प्रक्रिया लगभग 76 फ्लैट के लिए की गए प्रियाराज में महाफिया से हम लोगों ने जमीन खाली कराई थी और प्रियाराज विकास प्रादिकर ने रिकार्ट टाइम में इसको पूरा किया, पूरी गड़ता के साथ के साथ, और जो एक प्रक्रिया होती है कि जो भी आविदक हैं, उनकी पातरता के जाज करके, प्रियाराज में इसको आवाज मिलना है उसको आज लाटे के मंदर से मिल जाएगा, और आगे की जो प्रक्रिया है कब जा देने की वो नियमा उसा की जाएगी लूकरगन 17 वर्ग मीचा से ज़्यादा की ये जमीन नाजूल की थी, जिसे अतीक एहमत ने लिया था, और समय अवधी खत्म होने के बाद भी अपना कबजा जमाया हुआ था, चुनाव में इस जमीन पर प्रचास आमगरी रखा जाता था प्रदेश में जब निजाम बदलत हो, इस जमीन को वापस सरकार ने अपने अधीन लेकर गरीबू के लिए पियम अवास योजनल शुरू की, आज शियत्तर गरीबू को पीजी ने उनके सर पच्छत दे ली, एक फ्लैट की कीमत करीब 7 लाक रुपे है, जिसमें आधा पैस सरकार देगी, जबकि बाकी पैसा किस्तों में फ्लैट मालिक को देना होगा, इस अवासी योजनल की माध्यन से योगी सरकार ने साफ संदेश दिया कि, माफ्याओं से छुड़ाएगे जमीयों पर आगे भी गरीबू के लिए आश्याना बनेगा कि अपने मकान में रहें, क्योंकि किराय दनी की छमता हम लोगों को पास नहीं है, सिन्यर सीजन हो चुके हैं, अब उड़ापे में काम नहीं हो पाता है